In case of death of an advocate the family of the advocate will get five lakh rupees. आपको सुन के आश्चर्य होगा कितने केसेस होंगे। उन जज साहब के पास, एक जज साहब के पास छः केसेस थे पूरे दिन में करने के लिए और एक जज साहब के पास मात्र चार केसेस थे। कॉरपोरेट बीमा की जहाँ पे बात है, हमने काफ़ी बारी प्रयास किया है और मैं भी एक वकील हूँ। वकील के नाते मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुत सारे वकील तो बहुत अच्छे परिवार से हैं, लेकिन इसके अंदर एक बहुत बड़ा तबका उन परिवारों से है जिनसे आप खूब कम से कम अमाउंट भी मांग लो तो उनको वो उसको नहीं कर पाते हैं। आज पंजाब है हरियाणा उच्च न्यायालय के अंदर एक जज को एक दिन के अंदर 200 से 300 मुकदमे डिसाइड करने होते हैं। हिंदुस्तान के अंदर हाई कोर्ट्स ने कोविड के दौरान काम किया है, शायद विश्व में किसी ने ना किया हो।
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल NJP INDIA पर। मैं हूं आपके साथ कोमल राव। आज हमारे स्टूडियो में खास बातचीत के लिए मौजूद थे Punjab Haryana high court bar council के पूर्व चेयरमैन, जो फिलहाल बार काउंसिल के सदस्य भी हैं। तो आइए हम सुनाते हैं उनसे हमारी की गई बातचीत।
आज हमारे साथ मौजूद है पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट के बार काउंसिल के पूर्व चेयरमैन मिंदरजीत सिंह। तो आज हम इनसे बात करेंगे और सर मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जो पीड़ित पर, वकील का जो पीड़ित परिवार होता है तो उसको कितनी आर्थिक सहायता दी जाती है किसी हादसे के दौरान, अगर उनको कुछ चोट पहुंचती है या कुछ हादसा हो जाता है तो?
देखिए, bar council of Punjab and Haryana में तकरीबन चंडीगढ़, पंजाब और हरियाणा में डेढ़ लाख वकील जो बार काउंसिल से एनरोल्ड हैं, उनको जब वो एनरोलमेंट के लिए आते हैं तो उनको हम तीन तरीके से एनरोल्ड करते हैं और उनका इंश्योरेंस करते हैं ड्यूरिंग एनरोलमेंट प्रोसेस। नंबर एक, एडवोकेट वेलफेयर फंड कमेटी है हमारी, जो कि किसी भी एडवोकेट की कोई क्रॉनिक डिजीज़ हो जाए या कोई प्रॉब्लम हो जाए, किसी भी तरह की बीमारी हो जाए, तो एक लाख रुपए तक उनको अनुदान देती है। इसी हेड के अंदर फर्दर किसी एडवोकेट की हमारी आकस्मिक मृत्यु हो जाए या जैसे भी उनकी मृत्यु हो जाए, ओल्ड एज होने की वजह से जैसे भी, तो एक लाख रुपए उनके परिवार को वो राशि मिलती है as a matter of right. Number दूसरा हेड इसके अंदर आता है, जब भी कोई एडवोकेट साथी बार काउंसिल में एनरोल होने आते हैं तो हम उनसे एक हज़ार रुपया लेके for ten years accidental death में दो लाख रुपए, नेचुरल डेथ में एक लाख रुपए उनको कवर कर देते हैं, which is compulsory as per the rule of the bar council. तीसरा हेड जो कि एक bar council of Punjab and Haryana ने 2015 के अंदर <clears throat> ऐतिहासिक स्टेप लिया था कि जो भी advocate bar council of Punjab and Haryana से एनरोल्ड है, they automatically become member of the advocate welfare fund committee, जिसका कि हमारे माननीय एडवोकेट जनरल हरियाणा चेयरमैन होते हैं और हमारे बार काउंसिल के जो चेयरमैन और सेक्रेटरी होते हैं और दो नॉमिनेटेड मेंबर होते हैं, वो उस कमेटी के हेड होते हैं और चीफ सेक्रेटरी भी उसी में शामिल होते हैं। इस पॉलिसी का सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि कोई भी एडवोकेट जब एनरोल हुआ और वो तेईस सौ रुपये दे के वॉलेंट्री है, इसका मेंबर बन जाता है।
In case of death of an advocate the family of the advocate will get five lakh rupees, and in case of medical any problem the family will get up to two point five lakh rupees. जी, सो ये तीन स्कीम हमारे पास है और मेरे को जानकारी आपको जानकारी के लिए मैं देना चाहूँगा कि bar council of Punjab and Haryana during Covid आठ करोड़ रुपए नीडी एडवोकेट्स को और जो पंजाब और हरियाणा में तकरीबन सौ एडवोकेट कोविड से जिनकी डेथ हो गई थी उनको डिस्ट्रीब्यूट कर चुके हैं, डायरेक्ट उनके अकाउंट में पैसे गए हैं। जी।
जो बार काउंसिल परिवार को जो मदद देती है तो उसमें कित क्या पारदर्शिता होती है?
जी, जो बार काउंसिल जैसे ही किसी भी परिवार के अंदर किसी तरह से कोई आकस्मिक मृत्यु हो जाए, हारी बीमारी हो जाए, तो जो भी एडवोकेट बार काउंसिल के अंदर अप्लाई करता है उनको, क्योंकि हम हम भी सेल्फ जनरेटिंग बॉडी है, हमारा एनरोलमेंट के प्रोसेस और कई तरह से हमारे पास फंड आता है, तो जो हमारे पास लिमिटेड रिसोर्सेज है उनके अंदर हम कोशिश करते हैं कि हर एक व्यक्ति कोई भी छूटा ना रहे, उनके परिवार की हेल्प हो।
सर, वकीलों का जॉइंट बीमा, मेरा मतलब कॉरपोरेट बीमा कराने की जो बात है, तो ये विचार आ रहा है कि ये सिरे नहीं चढ़ पाई है, तो ये काम कहाँ रुका हुआ है?
जी देखो, कॉरपोरेट बीमा की जहाँ पे बात है, हमने काफ़ी बारी प्रयास किया है और मैं भी एक वकील हूँ। वकील के नाते मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुत सारे वकील तो बहुत अच्छे परिवार से हैं, लेकिन इसके अंदर एक बहुत बड़ा तबका उन परिवारों से है जिनसे आप खूब कम से कम अमाउंट भी मांग लो तो उनको वो उसको नहीं कर पाते हैं। तो किसी न कहीं इसी तरीके तरीके पे हमने बहुत प्रयास करे हैं, बार एसोसिएशंस ने भी अपने लेवल पे प्रयास किए, लेकिन वो सिरे नहीं डल पाई क्योंकि कहीं ना कहीं उनका प्रीमियम का इशू आता है, कुछ ना कुछ आता है। आज हम bar council of india से और डिफरेंट प्लेटफॉर्म के ऊपर माननीय मुख्यमंत्री जी से भी और सबसे उन्होंने आश्वासन भी दिया है कि वकीलों का बीमा करने में सरकार सहायता करेगी, हम उसके लिए प्रयासरत हैं।
तो इसके लिए अभी तक कोई कदम उठाया गया है?
जी, हमारी दो तीन मीटिंग्स हो चुकी है बार एसोसिएशन और बार काउंसिल लेवल के ऊपर, और डायरेक्ट कंपनियों से हमने कांटेक्ट भी किया है।
तो सर, जैसे कि अदालतों की तारीख, आम लोगों का जब कोई किस्सा होता है या कोई केस चलता है तो वो निरंतर बढ़ती जाती है और कोई न्याय नहीं होता है, तो ये इसमें देरी क्यों की जाती है? क्या आप अपनी राय से आप क्या बताना चाहेंगे कि क्या क्या हो सकता है इसका कारण?
देखिए, मुझे ये लगता है, ये मेरे पर्सनल विचार हैं, पर्सनल मेरी ऐसी सोच है कि सबसे पहले हम देश की बहुत बड़ी एक विश्व की सबसे बड़ी डेमोक्रेटिक कंट्री हैं, जहाँ पे सिस्टम जो चल रहा है, हमारी जनसंख्या इतनी भारी है, हमारे क्राइम्स, हमारे मुकदमे इतने ज़्यादा हैं, बल्कि मैं आपके माध्यम से न्यायपालिका को एक पॉजिटिव साइड से ये देना चाहूँगा कि ये हमारे जजेस की हिम्मत है जो इतना, आप उनकी लाइफस्टाइल देखिए। आज पंजाब है हरियाणा उच्च न्यायालय के अंदर एक जज को एक दिन के अंदर 200 से 300 मुकदमे डिसाइड करने होते हैं। आप एक मुकदमे की एवरेज निकालिए कि एक जज जब पढ़ने बैठे तो पाँच मिनट की एवरेज आती है तो भी आप देखिए उनके जीवन के अंदर वो छः बजे कोर्ट से घर आते हैं, छः बजे के बाद सुबह दस बजे उन्हें फिर से बैठ जाना है। तो मैं ये समझता हूँ कि हम एक तरफ को ही देख के एक माहौल ना बनाएं कि जी जजेस कुछ नहीं कर रहे या लीगल सिस्टम हमारा ये हो रहा है, वकील कुछ नहीं कर रहे, सब अपनी तरफ से कर रहे हैं। मैं दो से दो हज़ार दस के अंदर मैं आपको खुद का एग्जाम्पल देता हूँ कि मैं इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस अटेंड करने के लिए लंदन गया था। इनर टेम्पल में जो हमारा कोर्ट कॉम्प्लेक्स है, वहाँ पे जैसे ही मैं उसमें एंटर करने लगा तो मैंने सोचा कि आज मैं इनकी कॉज लिस्ट देखता हूँ कितने केसेस जज साहब के लगे हुए हैं। आपको सुन के आश्चर्य होगा कितने केसेस होंगे। उन जज साहब के पास, एक जज साहब के पास छः केसेस थे पूरे दिन में करने के लिए और एक जज साहब के पास मात्र चार केसेस थे। वो पूरे दिन आराम से बैठ के सुनवाई करते रहे थे। और हमारे यहाँ पे हमारा देश ही इतना बड़ा है, जनसंख्या इस लेवल पे पहुँची हुई है, तो यहाँ पे जो नंबर ऑफ़ क्राइम्स होते हैं, डिफरेंट सब्जेक्ट के जितनी चीज़ें होती हैं, सिविल मुकदमे हैं, फौजदारी के मुकदमे हैं, सर्विस मैटर के डिस्प्यूट्स हैं, उनको हर व्यक्ति अपने जगह पे अपना रोल अदा कर रहा है। मुझे लगता है यदि आज पंजाब, हरियाणा या किसी भी उच्च न्यायालय के अंदर किसी जज के पास पंद्रह केसेस करने को हो, मैं कहता हूँ पचास केसेस भी करने को हो, तो उनके फैसले सेम डे होने लगेंगे। तो ऐसे करके हमारी व्यवस्था है। इस व्यवस्था के अंदर जो हमें पॉजिटिव चीज़ ढूंढनी चाहिए, आप देखिए जो हिंदुस्तान के अंदर हाई कोर्ट्स ने कोविड के दौरान काम किया है, शायद विश्व में किसी ने ना किया हो। जो हमने जितनी जल्दी हमारे अंदर एडॉप्टेबिलिटी आई है, जितनी जल्दी हमने चीज़ों को अडॉप्ट किया, ऑनलाइन सिस्टम किया, सारी चीज़ें की और केसों का निपटारा किया, कहीं भी स्थगित नहीं होने दिया चीज़ों को। उसमें हमारी सरकार का भी पूरा योगदान रहा, जुडिशरी का भी योगदान रहा, और मुझे लगता है धीरे धीरे जैसे जैसे पारदर्शिता, जैसे जैसे चीज़ें आएंगी, हम आगे ही बढ़ेंगे।
तो कोविड के बाद सर फिर क्या बदलाव देखने को मिला आपको इसमें?
कोविड के बाद तो लोगों के अंदर बहुत इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी से, जैसे आज फॉर एग्जांपल मेरे से ही किसी को सलाह लेनी है तो मुझे व्हाट्सएप के ऊपर अपना केस भेजते हैं और फ़ोन के ऊपर सलाह ले लेते हैं।
लोगों का
They need not to travel from Rewari to Chandigarh, पाँच सौ किलोमीटर जाना आना, वो सब हरासमेंट बच चुकी है। हमारे डॉक्यूमेंटेशन मोबाइल के ऊपर आ जाते हैं, हम उनको सलाह फ़ोन के ऊपर दे देते हैं। जब केस डालना होता है तो कुछ डॉक्यूमेंट रह गए, कुछ आगे, वो सब information technology, video recording, video call, सारी चीज़ें, कोर्ट्स भी अब अपने उसको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ऊपर डिफरेंट अदालतें ले रही है। तो मुझे लगता है जो देश के अंदर हमारे एक लचीलापन है देश के अंदर, जो हम बहुत जल्दी चीज़ों को अडॉप्ट कर लेते हैं, वो एक अच्छी बात है और देश बुलंदियों पे जाएगा, मुझे ये लगता है।
सर फिर आपके हिसाब से रूरल एरिया में ये पहुंच पाया है?
जी बिल्कुल। आप देखिए पंजाब हरियाणा उच्च न्यायालय ने दो हज़ार पाँच के अंदर अपने जो है विलेज कोर्ट्स शुरू की थी, वहाँ पे काफ़ी जगह पे, जैसे पुनाना पिनंगवा के अंदर किया था, वहाँ बराड़ा में किया था, वो चीज़ें वहाँ पे पहुँची है। अब आप देखिए कि जैसे हरियाणा बहुत छोटा है, इसके अंदर डिस्ट्रिक्ट, अब रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट है, बावल और कोसली इसके सब डिवीज़न है, आप आधे घंटे की रेंज में किसी भी कोर्ट में पहुँच सकते हैं। तो ये ऐसे चल रहा है और आगे भी प्लानिंग ये हो सकता है धारूहेड़ा को भी कोर्ट बना दें, या आप किसी भी देखिए हर जगह पे ये फैसिलिटीज़ दी जा रही है और जुडिशल सिस्टम काफ़ी अच्छे से अपना काम कर रहा है।
जी, धन्यवाद सर।